हम में से कुछ लोगों का एक ऐसा डार्क पास्ट होता है जो उन्हें रह रहकर डराता रहता है, पर अपने डर को कैसे अपनी ताकत बनाना है कोई इनसे सीखे। जी हाँ, आपको एक ऐसी महिला के बारे में बताने जा रहे हैं जो दुनिया की नज़रों में तो सक्सेसफुल थी, फिर भी किसी तलाश में थी, जिसके पास सब कुछ था फिर भी कोई कमी थी। कनाडा रहती थी, खूबसूरत घर था, पति था, बच्चा था, बैंक की नौकरी भी थी, पर फिर भी अंदर से तन्हा थी। फिर किस तरह डॉग वॉकर बनने से लेकर हॉलीवुड के ऑफर से होते हुए किताब को लिखने तक का सफ़र तय किया। इतना ही नहीं, आज एक कामयाब एंटरप्रेन्योर, रेडियो होस्ट भी हैं। अगर आप भी अपनी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं एक अधूरापन फील करती हैं तो वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि पता नहीं होता कब कौन सी बात आपके उलझे हुए मन को सुलझा जाए। नमस्कार, आप देख रहे हैं N1Live और मैं हूं रूही ग्रोवर। हम बात कर रहे हैं आज कनाडा में रहने वाली 46 साल की देवीना कौर की। उनका कहना है कि रात को सोते सोते वो अचानक से उठ जाया करती थी, नौकरी का सोचकर टेंशन में आ जाया करती थी और उनके पति कहीं ना कहीं उनकी कंडीशन को समझ नहीं पाते थे। बचपन से लेकर उन्होंने अपने मोटापे को लेकर खूब ताने सुने थे, मजाक भी खूब बनाते थे लोग। देवीना कौर ने बताया कि मेरा बचपन बाकी लड़कियों की तरह नॉर्मल नहीं रहा। पेरेंट्स पाकिस्तान के थे, पार्टीशन के बाद इंडिया आए और मेरा जन्म असम में हुआ। पापा की सरकारी नौकरी थी तो मेरी बाकी की परवरिश दिल्ली में हुई। बचपन से अपने मोटापे की वजह से मोटी, गैंडी, एलिफेंट, एलियन जैसे शब्द खुद की तारीफ में सुनती आई। ऐसी बातों से इतनी डिस्टर्ब थी कि एक दिन फ्रिज से आइसक्रीम का कंटेनर निकाला और वापस अंदर रखना भूल गई और सुबह उठकर देखा तो सब तरफ आइसक्रीम पिघली पड़ी है। उसे साफ किया और रोने लगी। खुद के बारे में सोचने लगी कि मुझे क्या हुआ है, मैं ऐसे क्यों बिहेव कर रही हूँ। फिर डॉक्टर के पास गई, थेरेपी ली, फिर ज़िंदगी को आगे बढ़ाने का सोचा। इंडिया से कनाडा पढ़ने के लिए आई। कुछ समय बाद बैंक की नौकरी मिल गई और बाद में यहीं घर वालों ने शादी भी कर दी, पर शादी सक्सेसफुल नहीं रही। हम दोनों के एम्बिशन अलग थे और तलाक ले लिया। उन्होंने कहा कि मैं अपनी नौकरी से भी सेटिस्फाइड नहीं थी, जो कर रही थी वो अच्छा नहीं लगता था, इसलिए नौकरी छोड़ दी। ये नौकरी छोड़ना आसान नहीं था क्योंकि कनाडा जैसे देश में एक तो पहले ही अकेली थी, दूसरा नौकरी छोड़ दूंगी तो आगे क्या करूंगी। पर दूसरा थॉट ये भी आ रहा था कि नौकरी के चक्कर में मैं मेंटली डिप्रेस्ड भी नहीं हो सकती। आखिरकार मैंने नौकरी छोड़ दी। इस फैसले के बाद पेरेंट्स की तरफ से सुनने को तो बहुत कुछ मिला, पर सपोर्ट कोई नहीं मिला। अब मैं सिंगल मदर बन गई और कनाडा में पूरी तरह अकेली रहने लगी। 2013 की बात है। उन्होंने बताया कि मैं ये सारी बातें अपने घर के पीछे नदी किनारे बैठकर सोच रही थी। सोचते सोचते ख्याल आया कि इसी नदी में कूद जाऊं और मर जाऊं। मैं बहुत बुरी हूँ, मुझे क्या चाहिए नहीं मालूम, क्या पाना है समझ नहीं पा रही थी। लेकिन दूसरा थॉट आया कि ज़िंदगी को ख़त्म करना तो आसान होगा पर जीना मुश्किल है, अब जी कर दिखाना है। बत्तीस साल की उम्र में खुद के सारे डर बाहर निकालकर खुद के लिए जीने की सोची और डॉग वॉकर बन गई। मतलब मैंने चार साल तक कुत्ते घुमाए हैं।
एक दिन कुत्ते घुमाते हुए एक क्लाइंट मिला, उसने मुझे कहा, देवीना मेरे ऑफिस आना, कुछ बिजनेस की बात करनी है। मैं अगले दिन उनके ऑफिस गई। उन्होंने मुझसे पूछा, देवीना कैसी हो? मैंने कहा, ऑलवेज सेक्सी, ऑलवेज ब्रिलियंट। मुझे खुद समझ नहीं आ रहा था कि मैं अपनी ज़िंदगी से इतनी परेशान थी, फिर ऐसे वर्ड्स कैसे बोल सकती थी, पर चलो मेरे मुंह से निकल गई। मेरी बात सुनकर वो क्लाइंट बोला, तुम ये सेक्सी ब्रिलियंट डोमेन रजिस्टर करा लो। ये आइडिया मुझे क्लिक कर गया। घर आई और sexy brilliant domain name register कर लिया। अब डोमेन नेम तो रजिस्टर करा लिया, लेकिन एक साल तक इस पर कुछ काम नहीं किया, सिर्फ कुत्ते घुमाए। इसी बीच मुझे हॉलीवुड से भी एक टीवी शो का ऑफर आया। मैं कनाडा से लॉस एंजलिस गई, लेकिन इस बार मैं सोच में पड़ गई कि भारत छोड़कर कनाडा आई, अब कनाडा से अमेरिका क्या जाना ज़रूरी है? इतनी क्या मारामारी है कि मुझे जाना ही है। मैं फिर खुद के साथ बैठी और बातचीत की। अंदर से आवाज़ आई, अरे तुमने एक साल पहले सेक्सी ब्रिलियंट डोमेन लिया था, उस पर काम करो और किताब लिखो। लेकिन इस सब के बीच मुझे खाने तक के लाले पड़ गए। फिर लगा कि नौकरी करूं या सामान बेच दूं। ये सब कुछ सोच ही रही थी कि दरवाजे पर खटखट हुई। दरवाज़ा खोला तो सामने पोस्टमैन था। उसने मुझे बहुत सारी चिट्ठियां दी। उसमें से एक चिट्ठी इंश्योरेंस कंपनी की थी। पाँच साल पहले मेरा एक कार एक्सीडेंट हुआ था। उस इंश्योरेंस कंपनी से आठ हज़ार रुपये का चेक भेजा गया। जब मुझे ये पैसा मिला तो मुझे लगा कि भगवान मुझे इशारा दे रहे हैं कि मैं अपनी किताब पूरी करूं और सेक्सी ब्रिलियंट फाउंडेशन पर काम करूं। और इस तरह मैंने अपनी किताब पर काम किया और 2020 में too fat too loud too ambitious a sexy brilliant handbook किताब आई। सेक्सी ब्रिलियंट के ज़रिए हम शेम और स्टिग्मा पर काम करते हैं। डिवोर्स, मोटापा, डिप्रेशन, मेंटल हेल्थ, वो कुछ भी काम जिसमें सोसाइटी से शर्म आती है उस पर काम करते हैं। देवीना ने बताया कि मैंने business, environmental science, teaching, media and peace, public relation तमाम डिग्रियां ली। इतनी डिग्रियां ली कि बताते मैं खुद भूल जाती हूँ। आध्यात्मिकता की वजह से मैं खुद को जान पाई। वो कहते हैं कि खुद के गुस्से, अहंकार, एडिक्शन से डरे नहीं, खुद को अपने जैसा स्वीकार करें। अब वो सिंगल मदर होने के साथ साथ एंटरप्रेन्योर, रेडियो होस्ट और लेखक भी हैं। आपको ये स्टोरी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। देखते रहिए N1Live.